नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। तीन विधानसभा चुनाव के नतीजे आज आए हैं, Tripura, Meghalaya और Nagaland. Tripura में एक तरफ भाजपा को बढ़त दिख रही है, वहीं Meghalaya और Nagaland में त्रिशंकु सरकार अभी तक ऐसा लग रहा है कि होगी। हालांकि एक बार फिगर देख लेते हैं क्या है। Tripura में Left के पास 19 सीटें हैं, 19 सीटों में बढ़त है उनकी, भाजपा की 40 सीटों पे बढ़त है। Meghalaya में कांग्रेस की 20 सीटों पे बढ़त है, एनपीपी की 19 सीटों पे और भाजपा की 2 सीटों पे। Nagaland में भाजपा 6 सीटों पे आगे चल रही है, एनपीएफ 24 सीटों पे और एनडीपीपी 14 सीटों पे। तो फिलहाल ये अभी तक बढ़त हमारे सामने आई है और इन्हीं चुनावों पे चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ उर्मिलेश जी मौजूद हैं। उर्मिलेश जी, NewsClick में आपका स्वागत है। तो Tripura से शुरू करते हैं कि जैसा कि लोग कह रहे हैं कि लाल किले में भाजपा की सेंध, क्या आखिर कारण क्या है कि Left जो कई सालों से Tripura में अपनी पकड़ बनाए रखे हुए थे, आज लगभग 19 से 20 सीटों के बीच में आ गई है और भाजपा ने IPFT के साथ अलायंस किया और अगर वोट शेयर देखा जाए तो Left का अभी भी 45-46 परसेंट के आसपास है, भाजपा इंडिविजुअली उससे कम है पर IPFT कंबाइंड के साथ ज़्यादा है। तो कारण क्या है कि Left को ऐसा ऐसे नतीजों का सामना करना पड़ रहा है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इसमें दो तीन कारण बहुत अहम हैं। कि Tripura में देश के सबसे ईमानदार, सबसे समर्थ, पारदर्शी ढंग से काम करने वाले मुख्यमंत्री, जिनके बारे में पूरे देश में विख्यात है, जिन पर कोई दाग नहीं है आज तक इतने वर्षों की सत्ता के बावजूद, उनके होने के बावजूद आखिर अगर सीपीआईएम हारी है तो कोई बड़ी वजह होगी। देखिए, अभी रुझान ये हैं, लेकिन इन रुझानों का मतलब यह है कि जो रिजल्ट है, नतीजा है, लगभग इसी के आसपास रहेगा। तो हम मानकर चलते हैं कि वहाँ भारतीय जनता पार्टी लेड गवर्नमेंट बनने जा रही है। तो उसकी अगर कोई वजह है तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें तीन खास कर मुझे इसमें नज़र आती है। पहली बात तो यह है कि भारतीय जनता पार्टी जो Tripura के लिए बिल्कुल एक नई पार्टी थी, जिसने पिछली बार चुनाव में परफॉर्म भी बिल्कुल बने कुछ वो कुछ नहीं आया था, तो इतने कम परसेंटेज ऑफ वोट पाने वाली पार्टी जिसका कोई विधायक नहीं था, अगर इतनी बड़ी वो कामयाबी हासिल करती है तो हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि वो बिना किसी वजह इतना पा गई। ज़रूर उसका मतलब उनके कैंपेन में उनकी जो स्किल थी कैंपेन की वो लाजवाब थी। उन्होंने चार साल से लगातार वो काम कर रहे थे। उन्होंने आरएसएस के लोगों को और तमाम और जो उनके आनुषंगिक संगठन है सबको वहाँ लगा रखा था। इस बीच में जो घटना घटी कि असम में जो उन्होंने तोड़फोड़ की कांग्रेस के अंदर और बहुत सारे लोगों को लाया, तो उन्होंने हिमंत बिस्वा शर्मा को भी वहाँ भिड़ा रखा था और भी बहुत सारे लोग गए थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक तो उनका अपना बहुत ही एग्रेसिव जो कैंपेन और स्किलफुल जो जो उनकी शैली रही है वो एक कारगर कारण थी। दूसरी बात कि Tripura की जनता ने कभी BJP को देखा नहीं था कि BJP का शासन कैसा होता है। आई I mean mean, किस तरह की वो पार्टी है। तो जो लोग सीपीएम से नाराज़ थे उन्होंने सब BJP की तरफ़ चले गए क्योंकि कांग्रेस परफॉर्म ही नहीं कर पाई। कांग्रेस जिसके पास इतना परसेंटेज 38, 35, 30, 40 के पास पास पहुँच जाता था परसेंटेज ऑफ़ वोट इस बार उनका दो परसेंट से भी कम हो गया है। तृणमूल कांग्रेस जिसने बीच में वहाँ पर अपनी पकड़ बनाने की कोशिश की थी वो भी बिल्कुल गिर गई। तो कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस दोनों के संभावित वोट जो थे पूरी तरह राइट विंग का एक बड़ा जो खेमा यानी BJP के नेतृत्व में इमर्ज किया उसके साथ पोलराइज कर गए। तो ये एक बड़ा फैक्टर है। और तीसरी बात जो मुझे लगती है कि जो आपने नाम लिया IPFT IPFT देखिए एक ऐसा संगठन है जिसके पूर्ववर्ती जो आ, जो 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 और और सारी पॉलिटिकल फॉर्मेशंस वहाँ थी वो खुले अलगाववादी उनका नारा था खुला अलगाववादी उनका एजेंडा था उसी से ये पार्टी निकली हुई है। इसका कोई बहुत ज़बरदस्त असर वहाँ नहीं रहा है। लेकिन जब BJP की तरफ़ से भारत के प्रधानमंत्री उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं कि हम आपकी जो पुरानी मांगे हैं, आपके जो एजेंडा है, आपका जो इशू है, आपके जो कंसर्न्स हैं, उन पर हम विचार करेंगे अगर हमारी सरकार बनती है। तो मुझे लगता है कि ट्राइबल बेल्ट में IPFT को ये कैंपेन करने का मौका मिला कि जनाब सीपीआईएम के इतने सालों के शासन के बाद हम आदिवासी या यहाँ के जो मूलवासी अपने को कहने वाले लोग हैं, जनजाति के लोग हैं, उनको उतना नहीं मिला जितना कि अगर BJP जीतती है तो मिलेगा। तो ये तीन चार फैक्टर्स मुझे लगता है कि काम कर रहे हैं। उसमें एक फैक्टर ये भी है जिसको सीपीआईएम को मैं समझता हूँ कि मानना चाहिए कि एंटी इनकम्बेंसी जो थी इतने सालों की और एक सुयोग्य और समर्थ चीफ मिनिस्टर के बावजूद कहीं ना कहीं उसको काउंटर करने में सीपीआईएम की कमजोरी रही। उन्होंने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के क्षेत्र में जो अच्छा काम किया, उन्होंने विकास का जो एक बेहतर मॉडल दिया, उन्होंने जो शांति और स्थिरता वहाँ कायम की, जो एक ज़माने में इतना उपद्रव, इतनी हिंसा होती थी एक कांग्रेस के रूल में, तो उसको शायद उन्होंने जो नौजवान, नौजवानों की पीढ़ी है उसके बीच उतना बेहतर ढंग से कम्युनिकेट नहीं किया या उनको कन्विंस नहीं किया कि हम कितनी बेहतर सरकार चला रहे थे। तो जो लोग वहाँ के पॉपुलेशन थी या खासकर यूथ था, वो एक नई चीज़ देखने की लालसा में उस पुरानी चीज़ को वो समझ बैठा कि ये उतनी अच्छी नहीं है, जबकि पूरा देश उसको बेहतर मान रहा है, खासकर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट के स्तर पर।
अगर ये भाजपा की रणनीति देखी जाए तो नॉर्थ ईस्ट में पूरा एक उनका स्ट्रेटजी रहा है कि ऑपोजिशन के कैंप्स को खरीद लिया जाए और उन्हीं के दम पे चुनाव लड़ा जाए। Tripura में भी यही किया गया। और जहाँ तक IPFT की बात है तो IPFT के इतिहास को नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि सालों से जो इंसर्जेंसी वहाँ देखने को मिली है, IPFT उसका एक बहुत बड़ा जिम्मेदार रहा है। तो आपको लगता है कि हालाँकि अब वो चुनाव जीत गए हैं, सरकार भी बनाएँगे, आ, क्या भाजपा अपने इन वायदों पे खरे उतर पाएगी? क्योंकि जहाँ तक डेवलपमेंट की बात, जैसे आपने कही नरेगा की बात हो गई, लिटरेसी की बात हो गई, वाम सरकार हर स्टेट से कहीं और अच्छा कर रही थी।
हेल्थ सेक्टर में, हेल्थ सेक्टर में बेहतर काम किया है वाम सरकार ने वहाँ, इसमें कोई दो राय नहीं, और बाहर के लोग भी इसको मानते हैं।
तो क्या भाजपा अपने इन वायदों को पूरा कर पाएगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जिन जिन स्टेट्स में दूसरी जो सरकारें थीं उनको हटाकर जहाँ जहाँ सरकारें बनाई हैं, तो कई ऐसी कई ऐसी जगहें हैं जहाँ पर इससे भी बुरी सरकारें पहले थीं, वो अलग बात है। लेकिन जहाँ उन्होंने नई कई जगह सरकारें बनाई हैं वो बुरी तरह फेल किए हैं, बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं। जैसे बिहार में, जैसे आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश में अभी क्या हाल है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश की पहले की सरकारें बहुत अच्छी थीं, लेकिन आज की जो सरकार है वो जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, जिस तरह वो काम कर रही है, वो वहाँ पर हाहाकार मचा हुआ है। आई मीन जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो मुझे, और Tripura के कॉन्टेक्स्ट में तो मुझे बिल्कुल ही नहीं लगता, क्योंकि Tripura एक ऐसा संवेदनशील राज्य है जहां मैंने पहले भी कहा कि वहां एक ज़माने में बहुत ज़्यादा इंसर्जेंसी थी, बहुत ज़्यादा उपद्रव था, जिसको न केवल शांत किया गया बल्कि राज्य को एक बेहतर दिशा की तरफ ले जाने में मानिक सरकार का बहुत बड़ा योगदान है। तो मुझे ऐसा लगता है, एक मैं आज नहीं कहूँगा क्योंकि अभी सरकार बनना बाकी है और सरकार को देखना चाहिए कुछ दिन, लेकिन मुझे आशंका इस बात की है कि जिस तरह का नारा उनका है, जिस तरह का उनका एजेंडा है, कहीं कन्फ्रंटेशन के पुराने दौर की तरफ वापसी न हो जाए। एक तो ये, दूसरी बात यह है कि जिस तरह के डेवलपमेंट की बात वो करते हैं, कारपोरेट रिडन, आई मीन एक एक ऐसा एक ड्रिवन, एक ऐसा एक ऐसा डेवलपमेंट जिसमें बड़ी बड़ी कंपनियों को उतारा जाएगा उस मैदान में जो एक छोटा सा सूबा है, जहाँ उतना विस्तार भी नहीं कर सकते आप क्योंकि ज़मीन का अभाव है। तो मुझे ऐसा लगता है कि बड़े बड़ी कारपोरेट कंपनियां, आप अरुणाचल में देखिए क्या हो रहा है, आप मणिपुर में देख लीजिए क्या हो रहा है, हाइड्रो पावर के नाम पर बड़ी बड़ी कंपनियों को उतारा गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि स्टेट के रोल को मिनिमाइज़ कर दिया जाएगा और प्राइवेट सेक्टर को इतना ज़्यादा उभारा जाएगा कि उससे समस्याएं और बढ़ेंगी। अगर भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ कोर्स करेक्शन शेष राज्यों के मुकाबले नहीं किया कि भाई वहाँ एक इंक्लूसिव डेवलपमेंट की जो मानिक सरकार की लाइन थी उसको कम से कम कंप्रोमाइज़ वो न करें। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो मुझे लगता है तबाही मचेगी।
आइए Meghalaya पे आते हैं। Meghalaya पे जो कांग्रेस है अपनी बढ़त जो है लगातार बनाए हुए है, लेकिन जो दूसरी पार्टी है एनपीपी, वो भी उनका और कांग्रेस का लगातार विरोध चलता रहा है और एनपीपी का पूरा कैंपेन जो था वो कांग्रेस के विरोध में था, कैंपेन करप्शन के चार्जेस के ऊपर था।
तो क्या ये दोनों पार्टियाँ एक साथ आएँगी कि भाजपा जैसे हर स्टेट्स में करते आई हो, चाहे मणिपुर हो चाहे गोवा हो, कि मेजॉरिटी ना होने के बाद भी सरकार बना रही है, क्या Meghalaya और Nagaland में भी वही स्थिति होगी?
देखिए, Nagaland में तो मुझे पूरी ये संभावना लग रही है कि वहाँ भारतीय जनता पार्टी ये केन प्रकार सरकार बनाएगी। उसकी एक वजह तो यह भी है कि N S C N I M जो बहुत मेजर फैक्टर है Nagaland की पूरी पॉलिटिक्स में और पूरे नॉर्थ ईस्ट की इंसर्जेंसी में उसको मातृ संगठन कहा जाता है कि वो हर इंसर्जेंसी की माँ है। तो N S C N I M का जो मेन स्ट्रीम अभी जो उसका बड़ा तबका है, जो डोमिनेंट है इस समय संगठन पर, वो ये चाहता है कि किसी भी तरह से नरेंद्र मोदी जी जो प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने जो घोषित किया था N S C N I M के साथ एग्रीमेंट का, वो किसी तरह से एग्जीक्यूट हो या कम से कम एक कॉन्क्रीट शेप उसका। प्रधानमंत्री ने तो कह दिया कि हम नागा समझौता हो गया, लेकिन आज तक वो नहीं बता सके कि वो समझौता है क्या, इतने साल बीत गए। तो वो एक तो वो एक लाइन है, तो इसलिए वो कंडीशन जरूर आई मीन दबाव डालेंगे जो नगा पॉलिटिकल जो ऑर्गेनाइजेशंस जो जीते हैं, अरे जो सीटें जीत रहे हैं इस चुनाव में, कि भाई किसी कीमत पर BJP को तुम आने दो। तो ये रियो की पार्टी हो चाहे उनके दूसरे जो मित्र हैं जो अभी सरकार में हैं, तो इन दोनों पार्टियों को वो चाहेंगे कि एक बाईं ओर रहे एक दाईं ओर रहे, और सरकार BJP की अगुवाई में अगर नहीं हो तो सीपी तो BJP के नक्शे कदम पर सरकार हो। एक तो ये Nagaland के बारे में मैं कहना चाहूँगा। जहाँ तक Meghalaya का प्रश्न है, पीए संगमा के जो पुत्र हैं आर संगमा, इनकी जो पार्टी है वो हर हालत में अगर उसके पास प्राथमिकता ये अगर होगी कि भाई किसके साथ जाना है तो BJP के साथ जाना चाहेंगे। मणिपुर में हम देख चुके हैं, हालाँकि मणिपुर के एक्सपेरिमेंट से वो नाराज़ हैं। वो नाराज़ इसलिए हैं कि उनके जो चार चार हैं संभवतः वहाँ विधायक, उन चार विधायकों में जो जोड़ तोड़ हुआ उसको लेकर उनको उतना नहीं मिला जिसका जो एक्सपेक्ट उन्होंने किया था। वो केंद्र में भी मंत्री पद चाहते थे जो उनको नहीं मिला। तो BJP से नाराज़गी के बावजूद मुझे लगता है मोल तोल होगा। लेकिन मैं फिर अप्रिसिएट करूँगा मुकुल संगमा के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनकी स्मार्टनेस को, पॉलिटिकल स्मार्टनेस कहेंगे उसको, कि उन्होंने तमाम परेशानियों के बावजूद इतना पैसा जो भारतीय जनता पार्टी लेड जो अलायंस है उसकी तरफ से इतना लगाया गया, बहुत सारी चीज़ें हुई, बड़ी जो कंपनियां हैं खासकर hydro power corporation, hydro power में जो लगी हुई प्राइवेट कंपनियां हैं, लोग कहते हैं कि इस चुनाव में उन्होंने भी थैली खोल रखी थी, फिर भी अगर मुकुल संगमा ने इतनी सीटें अपनी पार्टी के लिए हासिल की हैं या हासिल करने की संभावना है तो बड़ी बात है। अब देखना है कि वहाँ क्या होता है। अगर कोई छोटा ग्रुप इमर्ज करता है, कुछ सीटें लाता है, तो शायद कांग्रेस को कोई फ़ायदा होगा, वरना वहाँ भी BJP सरकार बना सकती है। गोवा और मणिपुर का उदाहरण हमारे सामने है।
अच्छा, इन चुनावों का जो पूरे देश की राजनीति पे क्या असर पड़ेगा इस पे हम बाद में आएँगे। जहाँ तक विपक्ष मुक्त भारत का जो भाजपा का सपना था वो फ़िलहाल तो आ, वो अचीव होता नज़र आ रहा है उनके लिए। 21 से ज़्यादा राज्यों में वो लगातार सरकार बना रहे हैं। तो इससे देश की राजनीति किस तरफ़ मुड़ रही है? क्योंकि अगर विपक्ष नहीं होगा तो कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। तो देश की राजनीति जा किधर रही है फिर?
देखिए एक तो मैं प्रांजल ये कहूँगा कि केवल तीन स्टेट के वर्डिक्ट से पूरे देश के बारे में और पूरे देश के भावी राजनीति के भावी समीकरणों के बारे में कोई फैसला करना या कोई नतीजा निकालना अभी ठीक नहीं होगा, पहली बात। दूसरी बात की देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो सबसे सिग्निफिकेंट या सबसे चमकीली जीत है वो Tripura में है, Nagaland में नहीं है, Meghalaya में भी नहीं है। अगर मान लीजिए कर्नाटक संगमा की पार्टी, कल्पना कीजिए कि उसके साथ कांग्रेस ने अगर तालमेल किया होता या ठीक ठाक रिश्ते रखे होते, एरोगेंस नहीं होता कांग्रेस पार्टी में इस तरह का लीडरशिप का, तो शायद BJP वहाँ पर किसी स्थिति में न होती। तो ये तो कांग्रेस की विफलताओं का नतीजा है। जिस Nagaland में कभी BJP घुस भी नहीं सकती थी, वहाँ पर कांग्रेस का रिजिम था इतने लंबे समय तक, तो ये कांग्रेस की विफलताएँ हैं बेसिकली। और नार्थ ईस्ट के जो नतीजे हैं वो पूरे देश को उस पर इम्पैक्ट नहीं पड़ता कई बार, और कई बार क्या हमेशा हमने देखा है कि नहीं हुआ है। लेकिन आप देखिए, अभी राजस्थान का बाई इलेक्शन हुआ, अभी मध्य प्रदेश का बाई इलेक्शन हुआ, उसके नतीजे क्या देते हैं संदेश? संदेश साफ है कि main stream, I mean main जो मेनलैंड या भारत का जो शेष बड़ा हिस्सा है, जिसको हिंदी हार्टलैंड कहेंगे, साउथ इंडिया कहेंगे, आप तमिलनाडु को देख लीजिए। तमिलनाडु के बाई इलेक्शन में जब BJP लड़ी थी तो वहाँ क्या हल हुआ? तो मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त आर्थिक जो बदहाली है, खासकर मध्य वर्ग की, जो निम्न आय वर्ग है, किसान हैं, मजदूर हैं, महिलाएँ हैं, नौजवान हैं, इस समय देश के सारे विश्वविद्यालय जल रहे हैं। I mean TISS, JNU, Delhi university, जहाँ भी जाइए लोग परेशान हैं, बच्चों की फीस बढ़ रही है, उनके हॉस्टल की खर्चे बढ़ रहे हैं और मानव संसाधन मंत्रालय बिल्कुल निगेटिव दिशा में सोच रहा है। तो मुझे लगता है एक बड़ा विस्फोट की एक तरह से कगार पर खड़ा है पूरा का पूरा देश का बड़ा इलाका। तो इसलिए एक या दो स्टेट से हम ये नतीजे नहीं निकालें। हमें लगता है कि BJP को बड़े पैमाने पर 2019 में एंटी इनकम्बेंसी का सामना करना पड़ेगा, ऐसा लगता है। हाँ, ये ज़रूर है कि विपक्ष जो है वो बिखरा हुआ है, उसके पास एकल नेतृत्व नहीं है और इस वक्त नेतृत्व की ज़रूरत है इस देश में। आप जब तक कोई एक प्रभावशाली, एक कम्युनिकेट करने वाला नेता जनता के साथ जब तक खड़ा नहीं करते, तब तक मुश्किलात जरूर आएंगी।
हालाँकि इस साल जैसे आपने कांग्रेस की बात की मध्य प्रदेश के चुनावों की, तो उनका जो मार्जिन है वो काफ़ी कम हो गया है और जहाँ तक Tripura की बात है या Nagaland की बात है, वहाँ से तो ऑलमोस्ट साफ़ ही हो गए हैं। कर्नाटका, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तीन बड़े चुनाव 2018 में है, उन पर क्या असर पड़ेगा? क्योंकि अगर कांग्रेस की स्थिति को देखा जाए तो लगता नहीं है कि वो BJP के लिए उतना स्ट्रांग ऑपोजिशन इमर्ज हो पा रहे हैं।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि नॉर्थ ईस्ट मैं बहुत रेगुलर नहीं जाता रहा हूँ, लेकिन मैंने नॉर्थ ईस्ट के लगभग एक स्टेट को छोड़कर सारा स्टेट्स मैंने कवर किया है एक जर्नलिस्ट के तौर पे, और नॉर्थ ईस्ट के इलेक्शंस को पहले से भी मैं देखता रहा हूँ। मुझे नहीं लगता कि इस Tripura की BJP की चमकीली जीत का असर देश के दूसरे स्टेट्स पर पड़ेगा, बिल्कुल नहीं पड़ेगा। अगर इसका असर कहीं पड़ेगा तो वो बंगाल की राजनीति पर पड़ेगा, ये मेरा मानना है। बंगाल की राजनीति में जो हारे दल हैं उनको भी नई नए ढंग से सोचने के लिए मजबूर होना पड़ेगा, और जो जीता दल है Tripura में या Nagaland में जिसको सफलता मिलती नजर आ रही है, वो लोग भी थोड़ा इम्पैक्ट उसका बंगाल की बंगाल की सियासत पर ज़रूर पड़ेगा। लेकिन मैं नहीं समझता कि कर्नाटक की सियासत पर पड़ेगा या दूसरे किसी भी स्टेट, छत्तीसगढ़ पर नहीं पड़ेगा। नॉर्थ ईस्ट का क्या प्रभाव पड़ेगा? BJP कहेगी हमने वहाँ जीत लिया जी, जीत लिया, तो यहाँ पर आप आपके जो सामने संकट है, आपकी सरकार है, रमन सिंह की सरकार कोई दूसरी पार्टी की सरकार नहीं है, आप शिवराज सिंह की सरकार है, वो आपकी पार्टी की सरकार है। लोग तबाह हैं, लोग परेशान हैं। ये ज़रूर BJP कह सकती है कि हमारी केंद्र की सरकार देखिए अभी तक आ, हम हम पर कोई बड़ा दाग नहीं लगा। अरे कितने दाग हैं आप कह लीजिए, मीडिया ना कहे, लेकिन आप आप मेहुल चौकसी से लेकर के और नीरव मोदी और तमाम इस तरह के कांड हैं। एनपीए के बारे में आपको जवाब नहीं देते बन रहा है कि आठ लाख करोड़ का जो एनपीए है उस पर आपने क्या कार्रवाई की। इसके अलावा किसानों की अपनी समस्या है, बड़े पैमाने पर किसान मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ जैसे स्टेट्स में डिसकंटेंट का शिकार हैं और वो नाराज़ होकर आंदोलन कर रहे हैं, सड़कों पर हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इसका असर उन स्टेट्स पर पड़ेगा जहां पर अगले चुनाव होने वाले हैं।
शुक्रिया उर्मिलेश जी, और जैसे ही अभी शाम तक शायद नतीजे और क्लियर हो तो हम इस पर फिर से चर्चा करेंगे और लगातार हम ऐसे मुद्दे पे मुद्दे पे को उठाते रहेंगे और देखते हैं कि आने वाले चुनाव में, विधानसभा चुनाव में भाजपा क्या कर पाती है और कांग्रेस उस तरीके उसको किस तरीके से अपोज करती है। शुक्रिया। NewsClick देखने के लिए धन्यवाद।